Hello friends, welcome to Radha kitchen tadka. आज बनाएंगे ShivratriSpecial बहुत ही झटपट बनने वाली makhana kheer की रेसिपी। आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। गैस के ऊपर कढ़ाई रखी, इसके अंदर डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। घी मेल्ट होने के बाद मैंने डाल दिए हैं ड्राई फ्रूट। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ काजू बादाम लिए हैं, आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं वो ले सकते हैं। थोड़ा सा इसे घी के अंदर भून लेंगे ताकि अच्छे से कलर आए और अच्छी सी खुशबू आए। टेस्ट भी बढ़ जाता है घी के साथ भूनने से। अब इन्हें निकाल लेंगे। एक मिनट में ही अच्छे से रोस्ट होकर तैयार हो जाते हैं। फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें या बंद भी कर सकते हैं। अभी घी हमारा गर्म है, इसके अंदर 10 से 12 किशमिश डाल दी है। ये भी बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, कुछ सेकंड ही लगते हैं इन्हें फ्राई होने में। और ये निकाल ली है मैंने। जो घी बचा हुआ है इसी के अंदर डाल दिया है मैंने डेढ़ कप makhana, one and half cup makhana लिया है। इसे डाल देंगे। फूल मखाना है ये, इसी की आज हम खीर बनाने वाले हैं। ये खीर हम स्पेशली व्रत के लिए बना रहे हैं, आप बिना व्रत के भी इसे बना सकते हैं। देखिए क्रिस्पी होने तक इन्हें भूनेंगे। क्रिस्पी हो गए हैं मखाने, अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। और कढ़ाई के अंदर डाल दिया है एक लीटर दूध। दूध में बॉयल आने देते हैं, गर्म होने देते हैं। तब तक मखाने भी हमारे ठंडे हो गए हैं। इन्हें डालेंगे मिक्सी के जार में। और थोड़े से मखाने मैंने बचा लिए हैं बिना पीसे, 10 से 15 मैंने मखाने बचा लिए हैं। इन्हें रख देंगे साइड में और इनका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। बिल्कुल फाइन पाउडर हमें नहीं बनाना है। ये देखिए दरदरा सा, कुछ टुकड़े हाफ ही दिखाई दे रहे हैं, बस इतना दरदरा भरी पाउडर बनाना है। दूध में भी उबाल आ गया है और जो मलाई चारों तरफ लग जाती है कढ़ाई के अंदर, उसे भी निकाल कर दूध के अंदर ही डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दूध अच्छी तरह से उबल गया है। 3 से 4 मिनट मैंने दूध को उबाल लिया है ताकि दूध हमारा गाढ़ा हो जाए और जो हम खीर बनाएं वो अच्छी क्रीमी बनकर तैयार हो। अभी इसके अंदर डाल देंगे जो हमने मखाने पीस कर रखे थे उन्हें डाल देंगे और जो मखाने हमने बिना पीसे हुए अलग से रखे थे उन्हें भी इसी के अंदर डाल देंगे। डालने के बाद अच्छी तरह से मिला देंगे मखानों को। इस खीर को बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता, खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है और बहुत ही पौष्टिक होती है, इसलिए व्रत में आप इसे ज़रूर बनाकर खाएं। और इसका स्वाद इतना लाजवाब है कि आप बिना व्रत में भी इसे बनाना पसंद करेंगे। अच्छी तरह से इसमें बॉयल आने देते हैं, उसके बाद इसके अंदर बाकी की सामग्री डालेंगे। देखिए बॉयल आ गया है दूध के अंदर। अभी थोड़े से मैंने डाल दिए केसर के धागे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल दें। और आधा छोटी चम्मच डाल दिया है इलायची पाउडर। इलायची का फ्लेवर अगर आपको पसंद है तो आप इसके अंदर डाल सकते हैं, अगर पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं।
थ्री फोर्थ कप डाल दी है मैंने चीनी। ये आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप वन कप भी डाल सकते हैं, बट व्रत के लिए बना रहे हैं थ्री फोर्थ कप इनफ है। और फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे वीडियो को। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर ले। और जो ड्राई फ्रूट मैंने रोस्ट कर कर रखे हुए थे उन्हें बारीक काट कर डाल दिया है। थोड़े से गार्निशिंग के लिए बचा लिए हैं मैंने। सात से आठ मिनट तक इस खीर को पका लिया है मैंने। और ये देखिए खीर अच्छी गाढ़ी बनकर तैयार हुई है। जो साइडों में मलाई जम जाती है उसे भी स्क्रैप कर कर खीर के अंदर डाल दिया है। और देखिए कितनी गाढ़ी खीर बनकर तैयार हुई है। और ठंडी होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसलिए बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना करें खीर को। अभी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, इतना भर ही आपको पकाना है। गैस को कर दिया है ऑफ और इसे सर्व कर लिया है। सर्विंग बोल में थोड़े से गार्निशिंग के लिए मैंने काजू और बादाम ऊपर से भी डाल दिए हैं। वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thanks for watching.